बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम and welcome to Political Affairs. IMF ने india के बारे में प्रेडिक्ट किया कि आने वाले चंद सालों में india की जो करेंसी है वो डीग्रेड होने वाली है। IMF का कहना है कि आने वाले चंद सालों में डॉलर के मुकाबले में Indian Rupees 94 का हो जाएगा। मतलब india की जो करेंसी है उसकी वैल्यू कम होने वाली है, वो वीक होने वाली है। लेकिन अगर हम अब की बात करें तो अब तकरीबन जो इंडियन करेंसी है वो 77 रुपीज़ बनते हैं एक डॉलर के मुकाबले में। मतलब one USD dollar is equal to 77 Indian rupees. लेकिन आने वाले चंद सालों में ये 94 का हो जाएगा। मतलब आने वाले चंद सालों में डॉलर जो है वो सत्रह रुपये महंगा हो जाएगा। और इसके क्या क्या नुकसान हो सकते हैं india की इकोनॉमी के ऊपर, तो इस वीडियो में आज इसी पर डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा हम टच करेंगे पाकिस्तान की गिरती हुई करेंसी की सूरत हाल को, उससे भी देखेंगे कि पाकिस्तान की जो करेंसी है वो कब और कैसे गिरी थी और इसके पाकिस्तान पर साइड इफेक्ट्स क्या हुए थे। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे पूछूंगा क्वेश्चन, क्वेश्चन का आंसर आपने देना है मुझे कमेंट्स में। क्वेश्चन ये है कि दुनिया की सबसे महंगी डिजिटल करेंसी कौन सी है? नंबर वन पे BNB या BTC या इथीरियम। सही जवाब आप मुझे कमेंट्स में दें और इसका सही आंसर क्या है वो मैं दूंगा आपको वीडियो के लास्ट में। देखें, Narendra Modi की गवर्नमेंट ने एक टारगेट सेट किया था कि हम 2025 तक $5 trillion की जो इकोनॉमी है वो हम अचीव कर लेंगे, उसे हम हिट कर लेंगे। ये टारगेट था इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से, लेकिन IMF ने कहा है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आप 2029 से पहले $5 trillion की जो GDP है आप उसे हिट नहीं कर सकेंगे। उसकी रीज़न ये बताइए कि IMF ने अपने डेटा बेसिस की मदद से बताई है। डेटा बेसिस से मुराद वो कैलकुलेशन है जिसे वो मद्देनज़र रखते हैं, मतलब आने वाले चंद दिनों में, चंद सालों में और गुजरे हुए चंद सालों में, तो उसे कैलकुलेट करते हैं। तो उसके मुताबिक IMF का कहना था कि india की जो GDP है वो 4.99 ट्रिलियन इतनी होगी 2028 तक। मतलब ये 2028 में भी अपने टारगेट को अचीव नहीं कर पाएंगे। तो ये 2029 बनता है कि 2029 में ये टारगेट अचीव कर, कर पाएंगे। लेकिन वो भी इस सूरत में मुमकिन है कि अगर ये उसी अदाद शुमार के मुताबिक कंट्री चलती रहे, लेकिन अगर उसमें कुछ क्लैशेस आ जाते हैं तो मे बी ये और ज़्यादा डिले हो जाए। और इसके अलावा एक और बात कही है कि 2029 तक जो इंडियन करेंसी है वो भी डी वैल्यू होगी, वो भी कम हो जाएगी डॉलर के मुकाबले में। लेकिन मैं यहाँ पे आपको एक बात बता दूं कि IMF से पहले जो Finance ministry है india की, उसने ऑफिशियली ये डिक्लेयर कर दिया था कि मे बी हम जो है वो एक या दो साल डिले हो जाएं अपना टारगेट अचीव करने में। तो ये एक और दो साल का डिले जो Finance ministry ने बताया था, लेकिन ऐसा नहीं है। IMF के अदाद शुमार के मुताबिक ये तकरीबन दो हज़ार में इनका टारगेट जो है वो अचीव होगा। देखिए आइए अब हम बात करते हैं करेंसी की डीवैल्यूएशन पे। अगर किसी भी मुल्क की करेंसी जो है वो डाउन हो जाती है तो उससे क्या क्या फर्क पड़ते हैं किसी भी मुल्क के ऊपर। देखिए आप पाकिस्तान की एग्जाम्पल ले लीजिए। सबसे पहले हम पाकिस्तान की बात करते हैं कि पाकिस्तानी करेंसी की क्या सूरत हाल है, ये कब कब गिरी है, इसमें कितना। अगर हम पाकिस्तानी करेंसी को देखें तो ये 2012 में इसकी जो स्टार्टिंग में वैल्यू थी, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये तकरीबन 88 रुपीज़ थी, लेकिन 2018 के एंड तक इसकी कीमत जो थी तकरीबन 98 रुपीज़ को छू रही थी। और अगर हम बात करें यहाँ पे 2013 साल की, 2013 में ये 98 से स्टार्ट हुई और तकरीबन एक सौ आठ नौ के हिस्से को टच करके दोबारा से ये करेंसी डाउन होना स्टार्ट हो गई थी। और यहाँ पे फिर साल 2018 शुरू होता है। 2018 में इसकी जो स्टार्टिंग में कीमत थी वो एक सौ दस रुपये थी और इसका जो एंडिंग रहा वो तकरीबन एक सौ चालीस रुपये के आसपास जो थी ये करेंसी गई। मतलब इन एक इस एक साल में करेंसी की जो वैल्यू थी वो तकरीबन तीस रुपये बढ़ गई थी। और आपकी सूरत हाल देखें 2022 में तो पाकिस्तान की जो करेंसी है वो एक सौ छियासी रुपये साठ रुपये से किया, मतलब तकरीबन दस सालों में नाइन्टी थ्री रुपीज़ का इजाफा हुआ है पाकिस्तानी करेंसी में। और इसी की वजह से पाकिस्तान में एक महंगाई का सुनामी भी बर्पा हुआ, जिससे जो specially middle class, lower middle class लोग थे वो बहुत ज़्यादा मुतासर हुए हैं। देखिए अगर india की करेंसी भी इस तरह से गिरती है ना, देखें india की करेंसी जो है वो पाकिस्तानी रुपए के मुकाबले में दो गुना से भी ज़्यादा है। मतलब पाकिस्तान का एक रुपया भारत के दो रुपये और कुछ पैसे होंगे। अगर भारत की करेंसी सत्रह रुपये अप होती है तो इसका मतलब ये है कि ये तकरीबन चालीस रुपये के आसपास करेंसी जो है वो अप हो जाएगी अगर पाकिस्तानी करेंसी में उसे कन्वर्ट करके बात करें तो। इससे india में एक नया जो महंगाई का तूफान है वो आएगा और डेफिनेटली इससे हर एक मुतासर होगा। ये कैलकुलेशन थी IMF की। तो आइए अब हम बात करते हैं कि डॉलर की कीमत ज़्यादा होने से या रुपए की कीमत कम होने से किस तरह महंगाई आती है। मान लीजिए अभी एक डॉलर की कीमत सेवेंटी सेवन रुपीज़ है, अगर हम हंड्रेड डॉलर को मल्टीप्लाई करें सेवेंटी सेवन से तो वो बनते हैं सात हज़ार सात सौ रुपये। मतलब अगर आपने पहले कोई चीज़ ख़रीदी थी सौ डॉलर की तो वो आपको मिली थी सात हज़ार सात सौ सात सौ रुपये में। लेकिन अगर डॉलर की कीमत बढ़ जाती है, मतलब रुपए की कीमत कम हो जाती है, फॉर एग्जांपल डॉलर जो है वो नाइन्टी फोर रुपीज़ का हो जाता है, तो वही जो आप हंड्रेड डॉलर की चीज़ आपने सात हज़ार सात सौ रुपये में ख़रीदी थी, तो अगर हम नाइन्टी फोर को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करें तो ये तकरीबन नौ हज़ार चार सौ, मतलब आपको सत्रह सौ रुपये महंगा अदा करना पड़ता है। और एक बात हमेशा याद रखिए, जितनी भी आप इंटरनेशनल मार्केट से परचेजिंग करते हैं वो सारी की सारी डॉलर्स में होती हैं। यहाँ तक कि उसकी जो शिपिंग की कॉस्ट आती है आपकी कंट्री में आते आते वो भी आपसे डॉलर्स में ही चार्ज की जाती है। लेकिन मोस्टली क्या होता है कि ज़्यादातर हमारी जो इनकम है वो रुपयों में होती है, जबकि हमारी जो परचेजिंग है इंटरनेशनल मार्केट से तो वो होती है हमारी डॉलर्स में। इससे ज़्यादा मुतासर वही कंट्रीज़ होती हैं जिनकी इंपोर्ट्स बहुत ज़्यादा होती हैं, मतलब वो दूसरी कंट्रीज़ पर डिपेंड कर रहे होते हैं बहुत सारी चीज़ों पे, खुद का उनका कुछ होता नहीं है, अगर होता तो वो बहुत कम होता है। तो इसलिए जब वो इंपोर्ट करते हैं, किसी भी कंट्री से कोई चीज़ परचेज़ करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, तो उनकी परचेजिंग भी डॉलर्स में होती है और उनकी जो शिपिंग की कॉस्ट है वो भी डॉलर्स में आती है। तो डेफिनेटली फिर उस कंट्री में महंगाई आ जाती है। मैं आपको एक पाकिस्तान की एग्जांपल दे देता हूँ कि जब पाकिस्तानी रुपए डॉलर की कीमत थी तकरीबन अट्ठानवे के आसपास, तो उस वक्त पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत थी पचास से साठ के करीब। तो अब आप अंदाज़ा कर लें तकरीबन डॉलर की कीमत जो होगी है वो एक सौ छियासी रुपये और पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत हो गई है इस वक्त एक सौ साठ रुपये के आसपास है। और कहा यह जा रहा है कि एक्चुअल जो कीमत है वो तकरीबन अढ़ाई सौ रुपये या दो सौ चालीस रुपये लीटर बनती है पेट्रोल की कीमत, लेकिन इसमें गवर्नमेंट रिलीफ दे रही है जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा बचत हो गई है। तो आप अब अंदाज़ा करें कि अगर किसी भी मुल्क की करेंसी जो है वो डी वैल्यू होती है तो किस कदर महंगाई आ जाती है। इसमें एक और बात मैं आपको ऐड करता चलूँ, दूसरी बात होती है कि मोस्टली जो एशियन कंट्रीज़ हैं, एशियन कंट्रीज़ में सभी की बात नहीं करूँगा, मैं पाकिस्तान और सिर्फ भारत की बात करूँगा। और इसमें हम इस दफ़ा ऐड कर लेते हैं श्रीलंका को, क्योंकि वो दिवालिया हो चुका है। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, अगर आपके आपने सौ डॉलर कर्जा लिया था पाकिस्तान ने, मैं एक समझाने की कोशिश करूंगा किस तरह जो है वो महंगाई हो जाती है, जो कंट्री है वो नीचे आनी स्टार्ट हो जाती है। मैं एग्जांपल देता हूं कि आपने हंड्रेड डॉलर जो है वो कर्जा लिया था और जब आपने कर्जा लिया था तो उस वक्त एक डॉलर की कीमत तकरीबन सौ रुपये थी। तो आपने हंड्रेड डॉलर कर्जा लिया तो इसका मतलब है कि आपने दस हज़ार रुपये कर्जा लिया, लेकिन आपकी करेंसी की जो वैल्यू है वो कम होना स्टार्ट हो गई। ठीक है, अब जब आपने वो कर्जा लिया उस वक्त डॉलर की कीमत थी एक सौ रुपये, और जब आप वो कर्जा वापस देने लगे हैं तो उस वक्त आपकी करेंसी जो है वो डी वैल्यू हो गई है। क्या हुआ है, एक डॉलर जो है वो दो सौ रुपये का हो गया। तो आपने लिए तो दस हज़ार थे, लेकिन आपको वापस रिटर्न में बीस हज़ार रुपये पाकिस्तानी अदा करना पड़ेंगे। तो इस तरह जब भी रुपये की वैल्यू कम होती है, डॉलर स्ट्रॉन्ग होता है, तो मुल्क के ऊपर जो कर्जा था वो ऑटोमेटिकली मल्टीप्लाई होना स्टार्ट हो जाता है। तो इससे जो पुअर कंट्रीज़ हैं वो मज़ीद नीचे आ जाती हैं। तो ये थी IMF की Prediction India के हवाले से कि उसकी जो करेंसी है वो आने वाले वक्त में डाउन हो रही है। और जो India ने खुद का, Narendra Modi ने एक टारगेट सेट किया था कि हम फाइनेंस ईयर 2025 में फाइव ट्रिलियन डॉलर्स की GDP को हिट कर जाएंगे, वो भी ऐसा नहीं है, India उसमें फेल हो रहा है, बल्कि फेल नहीं हो रहा बहुत ज़्यादा, क्योंकि India ने ऑफिशियली मिनिस्ट्री ने, Finance ministry ने कहा था कि हम 2025 नहीं 2026 या 27 तक जो हम वो इस टारगेट को अचीव करें। लेकिन IMF ने कहा कि भाई आप 2027 तक भी अचीव नहीं कर सकते, अट्ठाईस तक भी अचीव नहीं कर सकते, आप दो हज़ार में अपने उस टारगेट को अचीव करेंगे। अब अब आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। तो दुनिया में सबसे जो मजबूत तरीन डिजिटल करेंसी है वो है बीटीसी, मतलब बिटकॉइन, जिसकी आज की कीमत तकरीबन छत्तीस हज़ार डॉलर है। मतलब one bitcoin is equal to thirty six thousand dollars. मैं डॉलर्स की बात कर रहा हूँ, रुपए की बात नहीं कर रहा। मतलब वो इतनी मजबूत करेंसी है। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये चंद माह पहले या छः माह एक साल के आसपास से पहले की अगर बात करें तो इसकी जो कीमत थी प्लस सिक्सटी थाउजेंड डॉलर थी, लेकिन अब ये डाउन हो गई है करेंसी काफ़ी ज़्यादा। तो मुझे इजाज़त दीजिए, अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।